खुल गया हसनपुरा मोबाइल शॉप, जिसके प्रोपराइटर इफ्तिखार अहमद हैं। यहाँ पे सभी कंपनी का mobile cover, temple glass, charger, headphone, Bluetooth, battery आदि उचित मूल्य पर मिलते हैं, जिसका एड्रेस है हसनपुरा चट्टी टेंपो स्टैंड के पास। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूँ काशिफ रज़ा और एक बार फिर आप सभी का बीएनपी लाइव में स्वागत है। Gopalganj से हर्ष फायरिंग का एक ऐसा वीडियो सामने आया है जिसे देखने के बाद लोग हैरान हो गए तथा लोगों में दहशत का माहौल दिखा। एक तिलक समारोह में आधा दर्जन से ज़्यादा असलाधारी युवा हवा में ताबड़तोड़ फायरिंग करते नजर आ रहे हैं। वायरल हो रहा ये वीडियो Gopalganj के विजयपुर थाना क्षेत्र के मुसहरी बाजार की है। जानकारी के मुताबिक विजयपुर थाना क्षेत्र के मुसहरी बाजार में 26 नवंबर की रात प्रिंस कुमार गोड़ का तिलक था। सिवान जिले के नौतन थाना क्षेत्र के गंभीरपुर से तिलक आया। तिलक समारोह में मंडप पर दूल्हे राजा के साथ आठ दस दोस्त भी शामिल थे, जो तिलक चढ़ाने की रस्म पूरी होने के बाद मंडप पर खड़े होकर ताबड़तोड़ अनगिनत फायरिंग करते नजर आ रहे हैं। फायरिंग भी इतनी बेतरतीब तरीके से की जा रही है कि किसी की भी जान जा सकती थी। खास बात यह कि वीडियो में ताबड़तोड़ फायरिंग के बीच मंडप पर दूल्हा समेत काफ़ी संख्या में लोग भी खड़े नजर आ रहे हैं। फिलहाल पुलिस इस मामले में जांच कर रही है। Gopalganj के एसपी आनंद कुमार का कहना है कि मामले में विजयपुर थाना को एफआईआर दर्ज करवा दिए गए है। फायरिंग जिस राइफल से की गई थी वो लाइसेंसी होगी तो लाइसेंस रद्द कराया जाएगा, यदि अवैध होगा तो जब्त कर कानूनी कार्रवाई जी करवाई जाएगी। एसपी के आदेश के बाद विजयपुर पुलिस ने हर्ष फायरिंग में शामिल लोगों की गिरफ्तारी के लिए ताबड़तोड़ छापेमारी भी शुरू कर दी है। फिलहाल इस मामले में अब तक किसी की गिरफ्तारी नहीं हो सकी है। Gopalganj में शादी विवाह में हर्ष फायरिंग का ये पहला नज़ारा कोई सामने नहीं आया। इसके पहले भी शादी विवाह में हर्ष फायरिंग की वारदात हो चुकी है, जिसमें कई लोगों की जान भी जा चुकी है। अब ये लोगों का शौक है ये कुछ और, ये तो अच्छी तरह से छानबीन के बाद ही मालूम हो सकता है। फिलहाल प्रशासन इस मुद्दे को गंभीर रूप से संभाल रही है।